Hello friends, मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे हैं the movies talk show channel, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई फिल्म CARGO के स्पॉइलर फ्री रिव्यू के बारे में। तो चलिए देखते हैं क्या खास है इस फिल्म में जिस वजह से आपको ये फिल्म देखनी भी चाहिए या नहीं। और हाँ, ये वीडियो स्पॉइलर फ्री भी है। तो अब यहाँ से आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट भी, चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। So friends, no doubt film का कॉन्सेप्ट बहुत ही ज्यादा यूनिक और काफी ज्यादा इंडियन ओरिजिनल है, जिसकी कंपैरिजन बाकी किसी भी दूसरी फिल्मों या फिर सीरीज से नहीं की जा सकती, खास करके आज के वक्त में। यानी देखा जाए तो क्लियरली एक डिफरेंट कॉन्सेप्ट पर बनी हुई फिल्म है और लोगों को फिलहाल तो कंटेंट पर ही फिल्में देखना बहुत ज्यादा पसंद है आज की तारीख में। इसलिए मेरी तरफ से तो मैं आपको ये फिल्म सिर्फ और सिर्फ इसके डिफरेंट कॉन्सेप्ट के लिए ही सजेस्ट करूंगा कि आप ऐसी फिल्मों को सपोर्ट करो ताकि आगे भी ऐसे अलग अलग कंटेंट हमें हमारे इंडिया में भी देखने मिले। तो ये हो गई फिल्म के सपोर्ट की बात। अब आते हैं फिल्म की ऑनेस्टी पर कि फिल्म हमें क्या दिखाती है और क्या सिखाती है, क्योंकि फिल्म के ट्रेलर को देखकर मैं तो इस फिल्म को देखने के लिए बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टेड था कि कब नेटफ्लिक्स पर इस फिल्म को रिलीज किया जाएगा और हमें क्या अलग देखने मिलेगा इस फिल्म में। लेकिन जैसे ही जब मैंने इस फिल्म को देखना शुरू किया तब मेरी राय इस फिल्म को लेकर पूरी तरीके से बदल गई थी। कैसे, उस पर मैं आगे बात करने वाला हूँ, क्योंकि अभी मैं आपको फिल्म की छोटी सी स्टोरी की डिटेल दे देता हूँ कि इस फिल्म की कहानी है क्या। वेल, तो कहानी का पूरा पूरा फोकस फिल्म के दो लीड कैरेक्टर्स पर ही किया गया है, जिनमें से एक है विक्रांत मैसी, जिनके कैरेक्टर का नाम है प्रहस्ता और वो एक राक्षस है जो पीडीएसटी का हिस्सा है, यानी कि पोस्ट डेथ ट्रांजैक्शन सर्विस, जिसके लिए वो स्पेस में बैठकर एक स्पेसशिप संभालते हैं जिसका नाम है पुष्पक सिक्स थ्री फोर ए, जहां पर इंसान मरने के बाद पहुंचते हैं, जिन्हें इस फिल्म में CARGO भी कहा जाता है। और विक्रांत मैसी के कैरेक्टर यानी प्रहस्ता का काम बस यही है कि वो इन CARGO को उनकी सही डेस्टिनी पर पहुंचाए, यानी उनकी मेमोरी को वाइप आउट कर कर उन्हें फिर से एक नए शरीर में भेज देना, यानी कि रिसाइकलिंग का काम ये एस्ट्रोनॉट राक्षस करते हैं, जो वक्त के साथ साथ पूरी तरीके से बदल गए हैं। यानी कि इंसानों के साथ जब उनका युद्ध हुआ था तो उसके बाद उन दोनों के बीच एक समझौता भी किया गया था और वो समझौता आज एक मॉडर्न टाइम में बदल गया है। यानी कि राक्षस भी पूरी तरीके से अपग्रेड हो गए हैं और मशीनों की मदद से वो अब इन सभी कामों को करते हैं। यानी कि ये फिल्म ओल्ड मैथोलॉजी को लेकर साइंस की मदद से पूरी तरीके से बदल देती है, क्योंकि यमराज इस फिल्म में राक्षस है जो इंसानों की तरह ही रहते हैं और विक्रांत मैसी का कैरेक्टर प्रहस्ता पिछले 75 साल से इस सर्विस को दे रहा है, यानी कि वो होल एंड सोल इस सर्विस को इतने सालों से कर रहा है, जिसके बाद उसके लिए एक पार्टनर भेजा जाता है जो कि युविष्का है और इस कैरेक्टर का रोल प्ले इस फिल्म में श्वेता त्रिपाठी ने प्ले किया है। तब उनके आने के बाद रास्ता को क्या तकलीफ होगी क्या नहीं, और क्या वो इस नई पार्टनर के साथ अपने काम को फिर से पहले जैसा सही ढंग से कर पाएगा भी या नहीं, ये फिल्म उसी कॉन्सेप्ट पर फोकस करती है। यानी कि जो भी मैंने आपको स्टोरी बताई है उन्हें फिल्म के स्टार्ट में ही क्लियर कर दिया गया है, तो फिर ये कोई स्पॉइलर नहीं। और हाँ, एक और बात, फिल्म की टाइमलाइन को फ्यूचर में बेस किया गया है जिसका ईयर है 2027 का। तो टेक्नोलॉजी इंसानों के लिए बहुत सारी बदल गई है, बट रही बात राक्षसों की, तो उनके पास अब भी वही समझौते के बाद की पुरानी मशीनें हैं जो कभी कभी तो ठीक से बिल्कुल भी वर्क नहीं करती। ये चीज हमें ये दिखाती है कि इंसान हर चीज में कितने ज्यादा करप्ट हो सकते हैं, यानी कि सही तरीके की फंडिंग राक्षसों को इंसानों के साथ किए गए समझौते के बाद भी नहीं मिल रही। और उसके अलावा फिल्म का दूसरा फोकस जो इंसानों पर किया गया है उसमें हमें ये बताया गया है कि इंसान फ्यूचर में इतने ज्यादा अकेले हो जाएंगे कि अपना अकेलापन दूर करने के लिए उन्हें एजेंट हायर करना पड़ेगा जो पैसे लेकर उनके साथ रहेगा और उनकी परेशानियों को दूर करेगा। यानी साईफाई के अलावा ये फिल्म हमें बाकी दूसरी प्रॉब्लम्स को भी दिखाती है, लेकिन वो भी बहुत ज़्यादा हार्ड तरीके से। जी हाँ इस फ़िल्म को पूरी तरीके से बेस्ड कैरेक्टर्स के इमोशन पर किया गया है और चीज़ों को दिखाकर कि उन सभी का फ़िल्म में मतलब क्या है और हमें उन चीज़ों को देखकर क्या मतलब निकालना चाहिए। यानी फ़िल्म की राइटर डायरेक्टर आरती कादव की ये सोच है कि ये फ़िल्म काफ़ी ज़्यादा हाई क्लास ऑडियंस के लिए बनाई जाए, जिसके लिए उन्हें काफ़ी अप्रिशिएट भी मिल रहा है और कुछ काफ़ी सारे ऐसे यूट्यूबर से भी जो लोग इस फ़िल्म को सपोर्ट करने के लिए कह रहे हैं और यहाँ तक कि इस फ़िल्म को बहुत अच्छा भी, वो भी सिर्फ़ इस बेस पर कि इस फ़िल्म का कॉन्सेप्ट बहुत ही ज़्यादा अलग और बहुत ज़्यादा डीप है। और हाँ साईफाई में बनी हुई पहली काफ़ी ज़्यादा सीरियस फ़िल्म। लेकिन अगर इन सभी चीज़ों को साइड में रखकर इस फ़िल्म की काफ़ी डीप एनालाइज की जाए, जो कि मैं ईमानदारी से कहूँ तो होनी भी चाहिए, क्योंकि फ़िल्म का कॉन्सेप्ट ही कुछ ऐसा है। और रही बात इस फ़िल्म की कंपेरिजन की, कैसे सीरियस टॉपिक पर बनी हुई साईफाई फ़िल्म को किसी भी हॉलीवुड फ़िल्म से कंपेयर नहीं करना चाहिए और ना ही बॉलीवुड में पहले बनाई गई फ़िल्में जो मेंटल हेल्थ के इशू पर बात करती है, क्योंकि ये फ़िल्म आपको सैड और बहुत ज़्यादा सैड ही करती है कि फ्यूचर कैसा होने वाला है इंसानों का। तो ये बात भी बहुत ज़्यादा गलत होगी, क्योंकि अगर देखा जाए तो इस फ़िल्म के आइडिया को मेरे हिसाब से बाकी दूसरी हॉलीवुड की फ़िल्मों को ही देखकर अडेप्ट किया गया है। जैसे कि साल 2004 में आई हुई साईफाई जिम कैरी की film Eternal Sunshine of the Spotless Mind, जो कि माइंड इरेज पर है। उसके अलावा रिसेंटली रिलीज़ किया गया अमेज़न प्राइम पर शो अपलोड भी इसकी एक अच्छी खासी इंस्पिरेशन है, जो आइडिया सच में बहुत ज़्यादा डिफरेंट और बहुत ही ज़्यादा अलग था। तो वैसा ही कुछ मैं इस फ़िल्म को लेकर भी सोच रहा था, लेकिन ये फ़िल्म उन चीज़ों में बहुत ही बुरी तरीके से फेल हुई है, क्योंकि अगर अपलोड की बात की जाए तो अपलोड हमें इंसानों का फ्यूचर के साथ साथ आफ्टर लाइफ में यूज़ की गई नई टेक्नोलॉजीज भी दिखाती है। तो अगर ऐसा ही कॉन्सेप्ट इस CARGO फ़िल्म में भी यूज़ किया जाता तो वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता, खास करके इंसानों को लेकर। जैसे कि उनके डिप्रेशन में होने का कारण टेक्नोलॉजी है, जिसकी वजह से इंसान एक दूसरे से आपस में आकर नहीं मिलते, बल्कि टेक्नोलॉजी के ही ज़रिए एक दूसरे से बात करते हैं। लेकिन ये फ़िल्म उन सभी चीज़ों को इग्नोर कर कर अपनी ही अलग सी स्टोरी हमें सुनाने की कोशिश करती है, जिसकी अगर मैं सबसे बड़ी प्रॉब्लम की बात करूँ तो वो है इस फ़िल्म का लेंथ और फ़िल्म की एडिटिंग, जो हमें स्टार्ट के आधे घंटे तक तो अच्छी लगती है, लेकिन उसके बाकी के डेढ़ घंटे ये फ़िल्म हमें बोर और उससे भी ज़्यादा बोर से बोर करती चली जाती है। जी हाँ ये फ़िल्म थोड़ी बोर नहीं, बल्कि बहुत ही ज़्यादा बोर करती है, वो भी इसके आधे घंटे के बाद, क्योंकि राइटर डायरेक्टर आरती कारदव के पास जो भी कॉन्सेप्ट था उन्होंने फ़िल्म के स्टार्ट के आधे घंटे में ही बता दिया। उसके बाद की पूरी की पूरी सिचुएशन उन्हें किस तरीके से क्रिएट कर कर लोगों के सामने प्रेजेंट करनी थी, उन सभी चीज़ों में वो बहुत बुरी तरीके से फेल होती है। तो अगर सिंपली कहूँ तो CARGO फ़िल्म को एक शॉर्ट फ़िल्म बनानी चाहिए थी, ना कि दो घंटे की एक लेंथी बोरिंग फ़िल्म। और अगर इस कॉन्सेप्ट पर उन्हें पूरी की पूरी दो घंटे की फ़िल्म ही बनानी थी तो इस फ़िल्म के लिए किसी अच्छे डायरेक्टर को अपॉइंट करना चाहिए था, ना कि राइटर को ही इस फ़िल्म को बनाने की कमांड दे देनी चाहिए थी, क्योंकि उनके दिमाग से निकला आइडिया उनके हिसाब से मास्टरपीस है, बट लोगों के लिए बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि बॉलीवुड में कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे भी बने हैं जिनकी कहानी अगर आप देखो तो उनमें दम बिल्कुल भी नहीं होता, लेकिन डायरेक्टर और एडिटर की तरफ़ से फ़िल्म को उतनी अच्छी तरीके से डायरेक्ट और एडिट किया जाता है कि लोगों को ऐसी फ़िल्में भी बिल्कुल बोर नहीं करती। एग्ज़ाम्पल है साल 2015 की फ़िल्म दिल धड़कने दो, और ऐसे ही काफ़ी सारे एग्ज़ाम्पल आपको बॉलीवुड की बाकी दूसरी अच्छी कंटेंट की फ़िल्मों में देखने मिल जाएँगे। और अगर लाइफ की बात करें कैसे मेंटल हेल्थ पर और कौन कौन सी फ़िल्में बनी है तो वो लिस्ट भी बॉलीवुड में काफ़ी अच्छी खासी है, जिनमें मेरी फेवरेट तमाशा, डियर ज़िंदगी, गुजारिश, तारे ज़मीन पर और वेकअप सिड जैसी फ़िल्में हैं। और हॉलीवुड की कुछ टफ फ़िल्मों की बात करें तो ये नाम है गुड will Hunting, ब्यूटीफुल माइंड, एनोमलिसा और स्टिल एलिस जैसी फ़िल्में। और एनिमे में तो डेथ पैराडाइज जैसी सीरीज़ तो है ही, क्योंकि इसकी इंस्पिरेशन भी डेफिनेटली CARGO फ़िल्म बनाने में ली तो गई ही होगी। और अब comment में कुछ ऐसे लोग भी होंगे जो लोग ये कहेंगे कि फ़िल्म का बजट बहुत ही ज़्यादा लो था। वेल तो बजट से कुछ भी नहीं होता अगर आपके पास काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग आइडिया हो तो, जिससे आप कुछ भी कर सकते हो। लेकिन ये फ़िल्म सिवाय इसके यूनिक कॉन्सेप्ट जिन्हें फ़िल्म के स्टार्ट के आधे घंटे में ही एक्सप्लेन कर दिया जाता है, और उसके अलावा फ़िल्म के स्टार की दो लीड की परफॉर्मेंस जो इस फ़िल्म को कुछ पॉइंट तक होल्ड कर कर रखती है। लेकिन अगर स्क्रिप्ट में ही दम ना हो तो अच्छी परफॉर्मेंस भी फ़िल्म को बचा नहीं पाती। तो फ़िल्म के बाकी दूसरे डिपार्टमेंट की बात करें, जिनमें से परफॉर्मेंस, फ़िल्म के ठीक ठाक डायरेक्शन और एडिटिंग की डिटेल मैंने आपको दे दी है। इसके अलावा फ़िल्म का बीजीएम मुझे इतना भी ज़्यादा खास नहीं लगा है। तो चलिए अब फ़िल्म की बाकी डिटेल मैं इसकी रेटिंग के टाइम पर डिस्कस कर लेता हूँ, जिनमें अगर मैं बात करूँ फ़िल्म के एक्शन, हॉरर और सस्पेंस की, तो ये तीनों ही चीजें फ़िल्म से बिल्कुल गायब है, जिसके चलते इन तीनों कैटेगरी में मैं इस फ़िल्म को दूँगा पांच में से ज़ीरो स्टार। और बात रही कॉमेडी की, तो फ़िल्म के कुछ एलिमेंट्स आपको थोड़ा बहुत हंसाते हैं, जिसके चलते ये रेटिंग पांच में से आधे स्टार की बनती है। और बात करें ड्रामा की, तो कॉन्सेप्ट यूनिक क्यों ना हो, लेकिन अगर उसकी प्रेजेंटेशन सही ढंग से नहीं की जाती तो ये चीजें भी बहुत बुरी तरीके से फेल होती है, जिसके चलते ड्रामा को मैं दूँगा पांच में से सिर्फ़ ढाई स्टार। और अब रही बात मासर्स ऑडियंस की, तो ये फ़िल्म मासर्स ऑडियंस को ध्यान में रखकर बिल्कुल भी नहीं बनाई गई, जिसके चलते उनकी नजर में ये कंप्लीट फ्लॉप फ़िल्म है। और रेटिंग के मामले में मासर्स ऑडियंस की नजर में ये फ़िल्म डी डिजर्व करती है। और अब बात करें क्रिटिक्स की, तो आपने देखा होगा कि कुछ क्रिटिक्स को ये फ़िल्म बहुत ही ज्यादा पसंद आ रही है, और हाँ कुछ यूट्यूबर्स को भी, जिनके बारे में मैंने आपको बता दिया है। इसलिए उन सबको लेकर अगर क्रिटिक्स के मामले में इसकी रेटिंग देखी जाए तो ये रेटिंग होगी बी प्लस की। अब बात करें मेरी, तो मेरी पूरी की पूरी राय आपके सामने है इस फ़िल्म को लेकर, जिस पर काफी लोग एग्री बिल्कुल भी नहीं करेंगे। लेकिन जैसे कि मैंने कहा, फ़िल्म को टफ रखा गया है, इसलिए मैंने फ़िल्म का टफ तरीके से ही रिव्यू किया है, जिसके चलते मेरी नजर में इस फ़िल्म की रेटिंग बनती है सिर्फ़ सी की। वेल तो जैसे कि मैंने कहा, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है इस फ़िल्म को लेकर कि मुझे ये फ़िल्म कैसी लगी है। तो पहले मैं कहूँगा कि एक डिसेंट कंटेंट के होने की वजह से आप डेफिनेटली इस फ़िल्म को सपोर्ट कर कर देखो एक बार, क्योंकि ये फ़िल्म आप पूरी फैमिली के साथ भी बैठकर देख सकते हो, जिसमें पूरी फैमिली तो इस फ़िल्म को बिल्कुल भी इंजॉय नहीं करेगी। इसलिए जो लोग कंटेंट से प्यार करते हैं, ये फ़िल्म उनके लिए एक मस्ट वॉच है। बाकी लोगों के लिए मेरी राय, इस फ़िल्म से आप कोसों दूर रहे, जिसे देखकर सिर्फ़ आपका टाइम ही वेस्ट होगा, बाकी और कुछ भी नहीं। खैर, तो अब आपकी क्या राय है नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई फ़िल्म CARGO को लेकर, उस बारे में मुझे comment कर कर जरूर बताइएगा कि अगर आपने ये फ़िल्म देखी है तो आपको फ़िल्म CARGO कितनी ज्यादा पसंद आई है। और इसी के साथ साथ अगर आपको मेरा काम जरा सा भी पसंद आया है तो मेरे इस वीडियो को तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे इस टाइप के कंटेंट को अपने चैनल पर कंटिन्यू रखने की। तो चलिए अब खत्म करते हैं वीडियो को यहीं पर। मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे थे the movies talk show channel, जिसे अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe भी कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। इससे होगा ये कि मैं अपने चैनल पर जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। इसलिए चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अब मैं मिलता हूँ आपसे दूसरी किसी फ़िल्म के टॉपिक पर बात करते हुए अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय।